हाई गैस वेलकूम टो टी टे एंजी रिव्यूज आज हम अन्बॉक्सिंग करेंगे एक नए सेल्फी फोन की एस्यू जेन फोन फोर सेल्फी की ये फोन आपको पंदरह हजार रुपे में फिल्प कार्ट पे अवेलेबल है तो आए जल्दी से खोलते हैं और नज़र आलते हैं इसके स्पेसिफिकेशन पे बॉक्स में सबसे पहले हमारे पास फोन है हमारे पास इसका डीप सी ब्लाक कलर है जो आपको पीछे से देखने में ब्लू टिंट देगा वैसे आपको इसमें सनलाइट गोल्ड कलर और रोस पिंक कलर भी एवेलेबल है आई एसको पहले साइट पर रखते हैं और बाकी चीजों पर नज़र डालते हैं यह है हमारी एजेक्शन पिन इस आर दी लीगल दॉक्यूमेंट्स यह हमारा ट्रेवल अडप्टर और यह माइक्रो यूस्बी टू यह फोन काफी लाइट वेट है उसके थिकनेस पे बहुत कब हैं मोसलिए हमारे पास सारे फोन ब्लाक और गोल्ड कलर में होते हैं उसमें से इसका ब्लू कलर बहुत उनिक लग रहा है हाला कि थोड़ा सा यह फोन आपको स्लिप रगेगा हाथ में होल्ड करने में आइए इस फोन के डिजाइन और बटन्स पे नजर डालते हैं फ्रंट में हमारे पस डूल क्यामरा सेटप है एक 20-megapixel का क्यामरा जिसका अपर्चर साइज एफ 2 है और एक 8-megapixel का क्यामरा 120-degree wide angle के साथ उसके साथ आपको एक soft light LED flash मिल रहा है साथ में earpiece और कुछ sensors नीचे हमारे पास 5.5 inch की IPS display है उसके नीचे हमारा fingerprint sensor है जोके हमारा home button है यह capacitive button है और इसके side में हमारे back button और multitasking button है device की right side में हमारे पास power button है उसके उपर volume rockers डिवाइस की left side में हमारे पास sim tray है जिसके अंदर आप दो nano sim डाल सकते है और एक micro SD card डाल सकते है अप्टू 2 TB device की bottom में हमारे पास speakers है और बीच में micro USB port device की top में हमारे पास 3.5 mm headphone jack है उसके साथ microphone और back side में हमारे पास 16 megapixel camera है उसके साथ LED flash और नीचे एस्यूस का logo आइए फोन को जल्दी से on करते है आप देख सकते है इसके इसके इंदर 5.5 inch IPS display है जिसके अंदर front में 2.5 d curved glass है उसके साथ 1.65 mm slim brisles जिसे आपके display view काफी जादा है इसके साथ इसमें 400 nits की brightness दे गई तो आप इसको असको sunlight में भी यूस कर सकते है फोन को असे colors काफी bright है उसके साथ आपको screen के ऊपर oligophobic coating दी गई है जिससे आपका ये phone फिंगर्पर्ट रिस्टेंट रहेगा और स्मज रिस्टेंट रहेगा ये device अपका रन करता है Qualcomm Snapdragon 430 octogore processor से उसके साथ Adorno 505 जो की बेस्ट है Android 7 इसके इंदर आपको 4GB RAM और 64GB internal memory मिल रहे है जिसको आप 2 TB तक expand कर सकते है एक dedicated slot के साथ अगर हम user availability RAM की बात करें तो आपको इसके इंदर 51.3 2 GB internal memory और 2.5 RAM free मिल रहे है और इस device के अपको 3000 mAh की बैटरी बेल रहे है साथ ही Bluetooth, Wi-Fi, Wi-Fi direct, GPS जैसे अन्य फीचर अगर हम इसके कैमरे के बात करें तो बैक में हमारे पस इसका 16MP के कैमरा है जिसके साथ आपको Face Detection Autofocus, LED Flash, Full HD 30fps video recording with electronic image stabilizer मिल रहे है इसका front camera actually में इस फोन का main feature है जिसके इंदर आपको dual camera setup मिल रहे है 20MP प्लस 8MP जिसमें आपका aperture size F2 है और उसके साथ आपको एक 120 degree wide angle मिल रहे साथ ही आपको इसके इंदर soft light LED Flash, low light mode, HDR mode, beauty mode, selfie, panorama shot, GIF animation जैसे features भी मिल रहे हैं Overall, ये फोन देखने में काफी सही लग रहा है मैं जल्द वापस आँगे इस फोन की complete review के साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको ज़रूर लाइक करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें झाल है